ज्यादा बदलाव आएगा टॉस का जीतना या हारना ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं इसकुछ पर स्वागित है स्वागित है फील्डिंग टीम ओपनर्स फील्ड में आते हुए के लिए अब में खेल दिया है और ट्याप में जाग रन बल्लेबाज पूर्केट में इनकी आक्रमक बल्लेबाजी से जाने जाते हैं ये इस शॉट लगारा है बल्लेबाज में सारे फील्डर्स इस शॉट सीथा बाउंजी की तरा इस शॉट मारा है पर ये बाजने बल्ले के बीचो बीच से ना होगा इसे कहते है उत्तम शॉट बढ़िया टाइमिंग सामना करने के लिए इस शॉट बाजने बल्ले बाजने पूरे नियंद्रन में थे वहां बाजने पूर्णे ना होते हुए बल्ले बाजने पर अपड़े गाए बड़ा ही साधारन शॉट था क्या शाल दान थेरन मारा है तिल को फुष कर दिया बल्ले बाद और ये पाक्सिमम गेंड जाएगी बाउंडरी के ऊपर से और डेश कि अधिया था पाउंडरी की तरफ अपनी ज्राइफ संभाल के खेलनी होगी अब ये खेल दिया है और गैप में भी चार रन बल्ले बाद पूरे नियंद रन में थे वहां कराला प्रहाद बल्ले बाद का छे रन बहिया शौर इसे रोप पाना की मुझे है पेड बल्ले का बॉल के साथ अच्छा कार मेल छे रन बल्ले के एक तम बीच से शौट को मारा जबरदस्ट शौट काफी अच्छी अपील फिल्डिंग साइड द्वारा और ये नस्दी की मामला हो सकता है ये बॉल लगी है स्टंप्स पर और बल्ले बास को चाना पड़ेगा पविलियन लगे दाद देनी होगी कीपर की यहाँ पे ते स्टंपिंग बल्ले बास टाइम में अंदर नहीं आ पाए लिगेंद का सामना करने के लिए बहादी गुट दूर की से मारा है शौट को समर्दस्ट शौट बल्ले का बढ़िया कनेक्शन और गेंद का इस सीधा हव में लग रहा है बल्ले बास लेच्छे रन लगता है धीरे धीरे फॉर्म में आ रहे है पहतरीन गेम बाजी बल्ले बास शौट पूरी ताकत लगा दी इस शौट में बल्ले बास रहे शेदान ये बाल लगी है स्टांसपर्थ और बल्ले बास अबर में खेल दिया है और गैप में भी शार रन बल्ले बास पूरे नियंतरन में थे वहाँ पूप सोरग शौट बाल ने अपना रस्ता कुछ चुना और सीधा चार गुंची तरह तबरदस्ट शौट और बॉल सीमा रेखा असानी से पार करती हुई अबर में खेल दिया है और गैप में भी शार रन बल्ले बास पूरे नियंतरन में थे वहाँ एनिंग्स की समापती सलामी बल्ले बासों को जल्दी पैड़ अप करके जल्दी वापस क्रीज पर उतरना होगा तो लक्ष शुरुवाती विकेट्स बोड़ हमें यहां अच्छा मुकाबला देखने मिल रहा है यहां देखते हैं कर दाना शौट पर ले बास का और यह छेदान क्या शौट लगाया है बल्ले बास में सारे फील्डर्स बजगेंद को दर्शनात किये हैं कैप्टन ने बाल सीमा देखा कि दर जाती हुई और चादन सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ बड़ी अच्छी बाटिंग फॉर्म में लग रहा है बल्ले बास और यह मक्सिमाम गेंद जाएगी बाउंडरी के उपर से और देख गेंद बासी करते हुए कर्राला प्रहार बल्ले बास का छे रन ओहो जब यह मारना शुरू करते हैं इनको रोकना मुश्किल है फील्डिनों के बीट से जड़ दिया है बॉल बांडरी लाइन पर आराम से जाती हुई और यह गेंद बल्ले से लगते ही चार रन तैपर कोई मौकर नहीं था वहाँ पर बॉल सीधा सीमा रेखा के बाहर धमा के इसे कहते हैं उसका इस चोट बढ़िया टाइमिंग पर फील्डर तैनाथ किये हैं कैप्टन ने बल्ले का बॉलर का अच्छा ताल लेल छे रन बॉलर अपने पसंदीदा छोड से गेंद बाजी करते हुए बल्ले के एक बम बीट से इस चोट को मारा जबरदस्ट शोट कहां काफी आक्रमक मूड में लग रहे हैं बहा की फूप शोटी से मारा है इस चोट को बॉलर अपने पसंदीदा छोड से गेंद बाजी करते हुए बल्ले का बढ़िया कनेक्शन और गेंद का इस सीधा हवाई यात्रा पर अथन बॉलर के लिए असांसा कैश जोर्डार अपील काफी नस्दी की मामला और ये रवियू लेते हुए बाद चेकिंपर नोबल बॉल ये बॉला प्पेर बॉला ये दゲील ये ये देज दॉल papa बग अपन लबसे इंद बग केलियन का लंबा रास्ता है हमें यहां गर्शा कि इस मैच का पूरा लुज उठा रहे हैं यहां यह हैं कैप्टन ने कि पूरी तर्शन रखा दी इस शॉट में पल्ले बाज में छे दान कि पूरी तर्शन रखा दी इस शॉट बल्ले बाज का और यह चे दान नो बॉल काफी निराश होंगे बोलर अपने आप से यहां लगा पाएंगे बल्ले बाज यहां देखते हैं सारे फील्डर्स बस गेंद को दर्शकों के बीच जात प्रयास करेंगे देखते हैं अच्छा शॉट था यह पर गेंद इंसाइट सर्कल को पार नहीं कर पाई नहीं जोर्दार अपी लेकिन अंपायर का इशारा नाट आउट